नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आपकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी और worksheet के माध्यम से चल रही इस पढ़ाई को आप एंजॉय भी कर रहे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की worksheet. और आज की worksheet है Class 8 के सामाजिक विज्ञान की worksheet नंबर 4। बच्चों, आज की worksheet शुरू करने से पहले मैं आपको एक बार और याद दिला दूं कि आपने अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बाद बेल आइकन का बटन भी दबा लीजिए ताकि सारे वीडियो के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें। और आज का जो उप विषय है वह है इतिहास की समझ। हमें समझना है कि इतिहास क्या होता है और इतिहास कैसे होता है। सबसे पहले यहाँ कुछ सवाल हैं जो कि आपसे किए गए हैं। अपने जन्म की तारीख को बताइए। तो कोई भी बच्चा एक्यूरेट अपने जन्म की तारीख बता सकता है। आपका जो डेट ऑफ बर्थ होगा आप उसको बता देंगे, वो लिखा हुआ रहता है, लोगों को याद भी रहता है। उसके बाद दूसरा प्रश्न है कि क्या आप एक निश्चित तारीख बता सकते हैं जब आपने चलना शुरू किया? ये एक ऐसा सवाल है कि कौन ये जानता है कि उसने चलना कैसे, किस दिन से शुरू किया। ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि चलने की जो प्रक्रिया है वह एक दिन में शुरू नहीं होती, वह एक लंबी प्रक्रिया है। बच्चे दस दिन, पंद्रह दिन, एक महीना प्रयास करते हैं तब जाकर खड़ा होकर चल पाते हैं। तो यह कोई एक दिनांक का चीज़ नहीं है कि यह जो बदलाव है एक दिन में आया होगा, यह एक लंबी प्रक्रिया है, इसलिए इसका एक्यूरेट डेट कोई नहीं बता सकता है कि वो चला कब से है, ऐसा कोई नहीं जानता है। तो उसी तरह हमारे आसपास किए जा रहे प्रत्येक कार्य और प्रयोग की जा रही हर वस्तु का इतिहास होता है। जैसे कि हमने आपको बताया कि आपका भी एक इतिहास है, उसी तरह हमारे आसपास जितने काम हो रहे हैं और जितनी वस्तुएं हम प्रयोग कर रहे हैं उन सबका एक इतिहास है, परंतु उनके शुरुआत की तारीख निश्चित करना हर बार संभव नहीं है। लेकिन वो कब से शुरू हुई है यह संभव नहीं है। अब चाय हम लोग पीते हैं, लेकिन चाय पीना किस डेट से शुरू हुआ ये पता नहीं है। हम लोग चावल खाते हैं, लेकिन चावल खाना किस डेट से शुरू हुआ ये पता नहीं है। हम भोजन पकाते हैं, लेकिन किस तारीख से भोजन पकाने की शुरुआत हुई ये पता नहीं। ये एक लंबी अवधि का परिणाम है, लंबी अवधि में आए अंतराल और परिवर्तनों का परिणाम है। ऊपर दिए गए दोनों ही प्रश्न आपके अतीत से जुड़े हुए हैं। आपका जन्म कब हुआ और आपने चलना कब शुरू किया। पहला सवाल एक दिन की घटना से जुड़ा है, इसलिए उसकी तारीख निश्चित करना आसान है। तो जो भी सवाल एक दिन की घटना से जुड़ा होता है लोग उसकी तारीख निश्चित कर लेते हैं, परंतु दूसरा सवाल उस घटना से संबंधित है जो एक दिन में नहीं हुई होगी। यह आपके अतीत की प्रक्रिया या बदलाव से जुड़ा हुआ है। उसके बाद है रोज़मर्रा की ज़िंदगी में, रोज़मर्रा मतलब डेली बाय डेली की ज़िंदगी में हमारे आसपास की चीज़ों को देखकर ऐसा लगता है कि वह हमेशा ऐसी ही थी, लेकिन ऐसा नहीं है। हम जितनी भी चीज़ें देखते हैं, जो सड़कें देखते हैं, आज जो इतनी चिकनी और चौड़ी सड़कें देखते हैं, यह हमेशा ऐसी थी, ऐसा बात नहीं है। ये पहले कच्ची होंगी, फिर पतली होंगी, फिर चौड़ी होंगी, फिर इनको इनकी स्थिति सुधरी होगी, डिवाइडर बना होगा, तो ये सब एक दिन का परिणाम नहीं है। सबका एक अलग अतीत होता है, मतलब सबका एक अलग इतिहास होता है। जैसा आपने कभी लोगों को चाय कॉफ़ी पीते देखकर सोचा कि चाय या कॉफ़ी का चलन कब शुरू हुआ, क्या यह किसी एक दिन में शुरू हुआ? ऐसी प्रक्रिया के लिए तारीख तय करना वाकई गलत होता है, जो एक लंबे समय तक चलने का परिणाम होती है। अतीत में चीज़ें किस तरह की थी और उनमें क्या बदलाव आए, इतिहास अलग-अलग समय पर आने वाले बदलाव के बारे में भी बतलाता है। अक्सर आपने अपने से बड़े लोगों को कहते सुना होगा, ऐसा पहले से होता था, अब ऐसा होता है। अतीत का संबंध इस बात से है कि पहले चीज़ें किस तरह की थी और उनमें आप क्या, अब क्या बदलाव आए, तो इसको अतीत बोलते हैं। अब यहाँ एक गतिविधि है जो कि आपके लिए दी गई है कि अपने परिवार के सदस्यों से बात करके पता लगाइए कि उनके जीवन की महत्वपूर्ण घटनाओं में से कौन सी घटनाएँ या बदलाव एक दिन में हुए और कौन सी घटनाएँ या बदलाव लंबे समय तक चलने का परिणाम है। तो सबसे पहले आप अपने भाई से पूछ सकते हैं और उनका जो भी नाम हो आप यहाँ नाम लिख देंगे और उनका एक दिन का बदलाव तो जन्मदिन पूछेंगे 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 कि उनकी जन्मतिथि जन्मतिथि क्या है और उन्होंने बोलना कब शुरू किया, बोलना कब सीख, बोलना सीखा। यह एक दिन का की घटना नहीं है, लंबे समय तक चलती है। दूस, आप दूसरे सदस्य का नाम लिखेंगे और उनसे यह पूछेंगे कि उन्होंने कॉलेज किस दिन से जाना शुरू किया, तो कॉलेज जाने की तिथि, कॉलेज जाने की तिथि, सॉरी कॉलेज, इसको मैं ज़रा क्लियर कर दूं, कॉलेज जाने की तिथि, तो वो एक दिन एडमिशन होता है उस दिन लोग जाता है, लेकिन उन्होंने इतिहास कब जाना, इतिहास कब जाना मतलब कॉलेज में गए इतिहास पढ़े तो उस इतिहास को कब जाना, तो यह एक दिन की घटना नहीं होगी, यह बहुत दिनों पर हुई होगी। और आप तीसरे व्यक्ति का नाम लिखेंगे और उनसे यह पूछेंगे कि उनकी शादी की तारीख कब हुई, ठीक। आप ऐसा भी पूछ सकते हैं क्योंकि वो एक दिन की घटना है, वो एनिवर्सरी तिथि क्या है। और उसके बाद पूछेंगे कि ठीक है, और इसके बाद पूछेंगे कि उनका जो पारिवारिक संबंध है वो कब से है, अपने परिवार से पारिवारिक संबंध। तो पारिवारिक संबंध जो है यह भी मतलब कि इसके लिए डेट नहीं दिया जा सकता है। तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि कुछ घटनाएँ एक दिन में घटती हैं और कुछ घटनाएँ जो है जो लंबे समय से चलने का परिणाम है। तो इसमें पारिवारिक और सामाजिक संबंध का आप जिक्र कर सकते हैं। यह एक दिन में नहीं होता है, यह रहते रहते संबंध बनता है। तो इस तरह से बहुत सारी ऐसी घटनाएँ हैं जिनके हम एक्यूरेट डेट नहीं बता सकते हैं, लेकिन इतिहास में उनमें परिवर्तन हुआ है। इसलिए वैसे परिवर्तनों को ही जानना ऐतिहासिक बात कहलाता है और इतिहास में हुए परिवर्तन कहलाता है। तो बच्चों इसी के साथ आपकी worksheet कंप्लीट होती है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट कर सकते हैं और इस इसी के साथ मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.